तो फ्रेंट्स कैसे आप सब आशक करता हूं आप सब ठीक होंगे मैं मनी स्वाल्ट करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल एक्जाम जैस्ट में इस वीडियो में हम बात करने वाले एससी फेज नाइन का जो आपका एक्जाम हुआ था उसकी अंसर की है जो वो आ चुकी है डिजल्ट आपका कब तक आ सकता है और डिजल्ट में जो देरी हो रही है वो देरी क्यों हो रही है इस पर भी हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं और डिजल्ट के बाद आपका जो बाकी का प्रोसेस है डोकुमेंट वैरिफिकेशन और कुछ करा लिया जाएगा इस वीडियो में हम सभी चीजों पर बात करने वाले हैं तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पर रहे हैं सब्सक्राइब करके बैल आइकन को जरूर प्रेस्ट कर दीजेगा गोर्मन जोब की परपल अबडेट के लिए तो जैसा कि आप द elets्लेटिटा कोई भी नोटिस जो है अंसर की के बाद नहीं आया है तो यानि कि आप यह मांजR की के बाद कोई नोटिस नहीं आया तो डायर्ट आपका जो है डिजल्ट ही अन्нाउंस किया जाएगा कि तो कि किछली बाह पर आपका ठीजल्प ऐसya कर दिया गया था उसके ब तस गुना या 20 गुना candidate होते हैं वो पोस्ट वाइज होते हैं अगर किसी की 10 से कम पोस्ट है तो उसके अंदर 20 गुना candidate बुलाई जाते हैं और अगर 10 से ज्यादा पोस्ट है तो उसके अंदर 10 गुना candidate बुलाई जाते हैं कुछ इस तरीके का पेज 9 का इनका प्रोसेस रहता ह पेज नाइनका इनका प्रोसेस रहता है अगर मैं बात करता हूं कि चो रिजल्ट है आपका कभ तक जारी हो जायेगा तो रिजल्ट आपका जारी मई के मंत में जारी किया जा जासकता है अभी इसकी कोई ओफिशल नोटिस जारी नहीं हुआ है कि आपका मही में जारी होगा लेकिन जैसे पिछली बार जैसे एक्जाम खतम हुआ था उसके तीन मन्त के बाद आपका डिजल्ट जो है वो जारी कर दिये गया था तो इस बार भी आप मान के चलिए कि तीन मन्त के बाद आपका जो डिजल्ट है वो जारी कर दिया जाएगा इस वीडियो में परस इतना ही अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेर और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले थेंक यू